हेलो स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 6 देखेंगे। आकृति में हमें त्रिभुज A B E, A B E ये जो त्रिभुज है ए बी ई और ए सी डी ये वाला त्रिभुज, ये दोनों सर्वांगसम दिए गए हैं, ये दोनों सर्वांगसम दिए हैं। तो हमें दर्शाना है कि जो ए डी ई त्रिभुज है और ए बी सी त्रिभुज है ये दोनों समरूप हैं। तो समरूपता हमने सिद्ध करनी है। हमें दिया गया है, ये दिया हुआ है, हमने दिया है, मैं लिख लिया, सिद्ध करना है, ये सिद्ध करना है, ये हमने नोट कर लिया। अब प्रमाण हम करते हैं। तो हमें ये दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी ई और ए सी डी क्या है, सर्वांगसम है। अगर सर्वांगसम है तो इनकी भुजाएँ बराबर है, यानी ए बी भुजा किसके बराबर है, ए सी की भुजा के बराबर है, क्योंकि ये त्रिभुज और ये त्रिभुज सर्वांगसम है तो ए बी और ए सी बराबर है। ऐसे ही ए ई, ए ई भुजा किसके बराबर है, ए डी के। ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसको A B by A D लिख दें, A B by A D और ए सी बाय ए ई। हम ये क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमें क्या करना है, इसको समरूप करना है। तो इसकी अगर हम ए बी भुजा लें, पूरे ए बी सी की, ए बी सी की ए बी भुजा ले लो और ए डी ई की ए डी, तो ए बी भुजा बटे ए डी लिख दें और ऐसे ही ए सी भुजा बटे ए ई लिख दें, तो ये दो भुजाएँ समानुपाती हो जाएँगी, इसलिए हमने ए बी के नीचे ए डी और ए सी के नीचे ए ई लिख दिया। ठीक है, अब क्या कर देते हैं हम, ए बी और ये ए सी को यहाँ लिख देते हैं, ए डी को वहां ले जाते हैं। इससे क्या होगा कि ए बी भुजा जो है और ए सी भुजा, ए बी भुजा ए डी के इक्वल है, यानी ए सी ए एफ के समरूप है, तो ये भी लिखे रह सकते हैं हम। तो ये हमें इस त्रिभुज के अंदर ये तो है ही है, साथ के अंदर ये वाला कोण जो है दोनों में ही आ रहा है, इसको यहाँ तो हम बोल देंगे बी ए सी इस त्रिभुज के लिए, ए बी सी के लिए तो बी ए सी कोण है और इसके लिए क्या है डी ए ई, ये दोनों कोण क्या है इक्वल है। ठीक है, क्योंकि कोण ए तो अपने इक्वल होगा, कॉमन है क्योंकि। अब ये देखो दो भुजाएँ, ये इस भुजा के ये भुजा इसके समानुपाती और उनके बीच का कोण क्योंकि इक्वल आ रहा है, तो भुजा कोण भुजा समरूपता, जिसको हम इंग्लिश में एस से एस कसौटी भी बोलते हैं, तो ये जो है इससे क्या हो जाएँगे, ये त्रिभुज समरूप हो जाएँगे। ठीक है, समरूप की हमने प्रॉपर्टी लगा दी। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन में त्रिभुज एबीसी के शीर्षलंब, एबीसी एक त्रिभुज दिया हुआ है, इसके शीर्षलंब है, एक तो एडी शीर्षलंब है और एक सीई समलंब शीर्षलंब है। ए तो एडी शीर्षलंब, सी से सीई शीर्षलंब, ये दोनों एक दूसरे को पी पर प्रतिच्छेद करते हैं, ये हमें दिया गया है। और दर्शाना है हमें ए ई पी त्रिभुज जो है, ए ई पी त्रिभुज ए ई पी त्रिभुज तो ये बनेगा और सी डी पी, ये दोनों त्रिभुज हमें समरूप दिखाने हैं सबसे पहले भाग में। ऐसे चार भाग हैं हमारे पास, तो पहले हम फर्स्ट पार्ट प्रूव करेंगे। तो हमें क्या दिया हुआ है, त्रिभुज ए बी सी के अंदर दो शीर्षलंब दिए गए हैं, ए डी और सी ई। इस तरह से हैं कि ए डी किसके ऊपर शीर्षलंब है, बी सी के ऊपर, और सी ई शीर्षलंब है ए बी पर। ये हमें दिया हुआ है और सिद्ध करना है। हम पहले फर्स्ट पार्ट सिद्ध कर रहे हैं, त्रिभुज ए ई पी समरूप कर रहे हैं त्रिभुज सी डी पी के। ठीक है, ये त्रिभुज और ये त्रिभुज हम समरूप कर रहे हैं। अब इसमें आप ये देखो, ये जो कोण है इस त्रिभुज में ये नब्बे डिग्री का है और इसके अंदर ये, तो कोण ई और डी नब्बे डिग्री का है और कोण एक और दो क्या है, शीर्षाभिमुखी कोण है। तो दो कोण इक्वल हो जाएं तो तीसरा तो अपने आप होता है। तो इसको हम ए ए समरूपता नियम से क्या कह सकते हैं, ये क्या है, त्रिभुज समरूप है। अब सेकंड पार्ट प्रूव करेंगे, ए बी डी त्रिभुज, ए बी डी त्रिभुज ये वाला है और सी बी ई त्रिभुज कौन सा है, सी बी ई। ठीक है, एक तो ये त्रिभुज और ये त्रिभुज हमने क्या करना है, समरूप। इनमें आप देखो ये बी कोण दोनों में आ रहा है। अगर आप ए बी डी त्रिभुज यानी ये वाला त्रिभुज ए बी डी है और एक ये वाला त्रिभुज है, इन दोनों में बी तो दोनों में है ही है और साथ में ये नब्बे डिग्री के हैं, तो दो कोण इसमें भी हो गए इक्वल। ठीक है, कोण डी इक्वल टू ई नब्बे डिग्री, कोण बी और बी कॉमन है, इसका मतलब क्या है, ये दोनों त्रिभुज भी समरूप हैं। ठीक है, सब में यही आएगा। ए ई पी अगर लें, ए ई पी त्रिभुज को हमने ए डी बी त्रिभुज के समरूप सिद्ध करना है। ए ई पी जो त्रिभुज है ये छोटे वाला और ए डी बी, इसके अंदर आप क्या देखते हैं, ए ई पी और ए डी बी में कोण ए दोनों में आ रहा है, उभयनिष्ठ है, और एक कोण ई और एक डी आ रहा है, कोण ई और डी नब्बे डिग्री के हैं। <coughs> तो इसमें प्रमाण हो जाएगा, इसमें सिद्ध हम ये कर रहे हैं ए ई पी और ए डी बी। ठीक है, इसके अंदर ए ई पी में और ए डी बी में कोण ए इक्वल टू कोण ए है, कॉमन है, और कोण ई और कोण डी दोनों नब्बे डिग्री के हैं। इस त्रिभुज में डी कोण आ रहा है और इसमें ई, ये नब्बे डिग्री के हैं, तो ये दो कोण इक्वल हो गए, तो समरूपता नियम कौन सा लग जाएगा, ए ए समरूपता नियम। फोर्थ पार्ट लास्ट जो है इसमें हमें प्रूव करना है, जो पी डी सी त्रिभुज है वो इस पूरे त्रिभुज बी ई सी त्रिभुज के समरूप है। तो इसके अंदर देखो सी और सी कॉमन आ जाएगा और डी और ई नब्बे डिग्री का, तो इससे भी इसी तरह से हो जाएगा। Now question number eight, समानांतर चतुर्भुज A B C D A B C D एक समानांतर चतुर्भुज है। समानांतर चतुर्भुज की बढ़ाई गई भुजा ए डी पर ए डी की भुजा बढ़ाई है ई तक। एक बिंदु है तथा बी ई जो है सी डी को एफ़ पर काट रही है। तो हमें दर्शाना क्या है? दर्शाना है A B E A B E ये जो पूरा त्रिभुज ए बी ई बन रहा है और C F B C F B ये जो ऊपर त्रिभुज बन रहा है, ये दोनों क्या हैं? समरूप हैं, ये हमें दर्शाना है। तो सबसे पहले दिया है में तो आप यहाँ से यहाँ तक सारा लिख लोगे, क्वेश्चन में से ही नोट कर लेना है। दिया है और सिद्ध करना है, ठीक है, सिद्ध करना है हमें बुक में से ही आपने क्वेश्चन में से ही नोट कर लेना है। अब क्योंकि ये दो तीन त्रिभुज हमें समरूप दिखाने हैं, इन दोनों त्रिभुज में आप क्या देखते हैं? त्रिभुज ए बी ई और सी एफ़ बी के अंदर कौन ए और कौन सी, क्योंकि समानांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, इनके आमने सामने के कोण समानांतर चतुर्भुज के बराबर हैं, इसलिए कोण ए और कोण सी बराबर हो जाएँगे, ठीक है। और ऐसे ही जो ये वाला कोण है, ये वाला ई और बी, ठीक है, ये एकांतर कोण बन जाएँगे, ये दोनों कोण ए ई बी, इसको चाहे एक और दो लिख के आप इस, इसकी जगह कोण एक बराबर में कोण भी दो भी लिख सकते हैं। ये एकांतर कोण है क्योंकि देखो, क्योंकि बी सी जो है ए डी के समानांतर है, समानांतर होते हैं तो जैसे ये ये और ये एकांतर कोण बनते हैं ना, तो इसी वजह से कोण एक और कोण दो यानी ए ई बी और सी बी एफ इक्वल हो जाएँगे और दो कोण आपके इक्वल हो जाएँ तो क्या बन जाती हैं त्रिभुजें, समरूप बन जाती हैं। तो ये हो जाता है प्रूफ। तो क्वेश्चन एट तक है इस वीडियो में।